1976 में रूटीन खुदाई हो रही थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे रूटीन खुदाई करता है, तो नीचे खंबे निकल आए और उस खुदाई का नेतृत्व के के मोहम्मद कर रहे थे as joint director of archaeological survey of India. Shri Ram Lalla प्रकट हुए तो आपको पता है उसकी पहली गवाही किसने दी थी, किसको पहले लाइट दिखाई पड़ी, जो लोग आज पूछते हैं। वहां पे एक पुलिस का सिपाही जो कि, अ, ड्यूटी पे था, उसका नाम था अब्दुल बरकत। वो ऊपर से तो मस्जिद के खंबे थे और नीचे जाने पे वो मंदिर के खंबे थे। मूर्तियां प्रकट हुई, श्री राम लला प्रकट हुए, तो आपको पता है उसकी पहली गवाही किसने दी थी, किसको पहले लाइट दिखाई पड़ी, जो लोग आज पूछते हैं। वहां पे एक पुलिस का सिपाही जो कि, अ, ड्यूटी पे था, उसका नाम था अब्दुल बरकत, और उसने बाकायदा मजिस्ट्रेट के सामने यह बयान दिया है कि मुझे रात में एक बड़ी रोशनी दिखाई पड़ी और जब वो रोशनी हटी तो वहां पर मुझे वह मूर्तियां दिखाई पड़ी। मुझे समझ में नहीं आता है कि भाई अब्दुल बरकत को तो रोशनी दिख गई थी, पर आज वालों की फितरत पता नहीं कैसी है, इनको कब रोशनी दिखेगी ये भगवान जाने। अब आपको बताता हूं, उसके बाद 22-23 दिसंबर 1949 को जब मूर्तियां प्रकट हुई तो उस समय नेहरू जी ने, उस समय यूपी के यूनाइटेड प्रोविंस कहलाता था, चीफ मिनिस्टर गोविंद बल्लभ पंत जी को लेटर लिखा 26 दिसंबर 1949 कि जो अयोध्या में हुआ है बहुत बुरा हुआ है और किसी भी तरीके से वो मूर्तियां हटाइए। उस समय जो डीएम थे उन्होंने आदेश मानने से इनकार कर दिया। के के नैयर वो केरलाइट थे और उन्होंने ये कहा कि मैं नहीं हटाऊंगा क्योंकि हटाने से बहुत भीषण सांप्रदायिक दंगे हो सकते हैं, और उस समय विभाजन की बात केवल 1.5 साल पुरानी थी, तो उन्होंने कहा था अभी विभाजन के हम तनाव से निकले हैं, समस्या। अब आप कहेंगे डीएम ने सीएम का ऑर्डर मानने से कैसे मना कर दिया, क्योंकि उस समय तक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था। मैं 22-23 दिसंबर 1949 की बात कर रहा हूं, कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, तब तक सीएम की पावर्स डिफाइन नहीं थी, डीएम की पावर इंपीरियल सिविल सर्विसेज के रूल्स में डिफाइंड थी और वो एब्सोल्यूट थी। और मैंने तो यहां तक सुना है, मैं इसका पुष्टि नहीं करता क्योंकि लोग कहते हैं जो पुराना पायनियर अखबार था उसमें यह भी था कि पंत जी ने वहां जाने का प्रयास किया तो फैजाबाद के सर्किट हाउस में डीएम ने उनको रोक दिया, तो अखबार में यह भी हेडिंग निकली चीफ मिनिस्टर अंडर अरेस्ट, क्योंकि डीएम को यह पावर थी कि अगर उसको लगे कि कोई कानून व्यवस्था की स्थिति हो रही तो वो किसी को भी रोक सकता था, और तब तक सीएम क्या है ये डिफाइंड नहीं था, गवर्नर डिफाइंड था उस समय में। तो आप सोचिए जिन्होंने लिखा कि बहुत बुरा हुआ, और आपको एक फैक्ट और बताएं, 12 साल तक मुस्लिम पक्ष उसमें पक्षकारी नहीं बना।
टाइटल सूट जो होता है उसकी एक मियाद होती है 12 साल। अगर 12 साल के अंदर आपने लैंड पे क्लेम नहीं किया तो योर क्लेम इज फॉरफिटेड। और इस बारे में के के मोहम्मद ने, जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे के अधिकारी थे, उन्होंने अपने मेमोयर में लिखा है कि वो 12 साल इसलिए नहीं किया कि मुस्लिम समाज में एक बहुत बड़ा वर्ग था जो ये सोच रहा था कि हमें इस चीज में नहीं पड़ना चाहिए, इस स्थान का हमारे लिए कोई खास महत्व नहीं है, हिंदुओं के लिए इस स्थान का बहुत महत्व है तो हमें छोड़ देना चाहिए। मगर तब लेफ्ट लिबरल सेकुलरिस्ट उन्होंने जा जाके उनके कान भरे और जब 12 साल की मियाद पूरी होने में एक हफ्ता रह गया था, दैट वाज दिसंबर 1961, तब यह टाइटल सूट फाइल किया गया कि हमको भी पार्टी बनाया जाए। आप इससे समझिए कि चीज स्वतः समाधान हो सकता था। अगर सोमनाथ का मंदिर उस समय समाधान हो सकता था तो श्री राम मंदिर क्यों नहीं उस समय समाधान हो सकता था। जब हम लोग छात्र जीवन में थे तो एक विचारक आए हमारी यूनिवर्सिटी में, तो उनसे सवाल पूछा गया कि आज आप लोग इसको मुद्दा बना रहे हैं, जब आज़ादी के जस्ट बाद सोमनाथ का मंदिर सॉल्व हो गया तो ये ram mandir क्यों नहीं सॉल्व हो पाया? तो उन्होंने मजाक में हंसते हुए कहा, शायद इसलिए सॉल्व ना हो पाया हो कि सोमनाथ सरदार पटेल के प्रोविंस में पड़ गया था और ये नेहरू जी के प्रोविंस में पड़ गया। और उन्होंने कहा शायद इसीलिए सारी रियासतें सॉल्व हो गई, जो रियासतों का महकमा सरदार पटेल के पास था उसमें से एक एक्सक्लूसिवली नेहरू जी ने अपने पास रख ली थी, वो कश्मीर, वो आज तक सॉल्व नहीं हो पाई थी। वो अगस्त 2019 में जाके सॉल्व हुई मोदी जी के नेतृत्व में, जब हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने संसद में पास कराया। तो मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं, सॉल्व कभी भी हो सकता था। फिर 1976 में रूटीन खुदाई हो रही थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे रूटीन खुदाई करता है, तो नीचे खंभे निकल आए और उस खुदाई का नेतृत्व के के मोहम्मद कर रहे थे as joint director of archaeological survey of India. उन्होंने बताया कि लेफ्टिस्ट हिस्टोरियंस के दबाव में खुदाई रुकवा दी गई। अब एक और आपको बात बताऊं, वो खुदाई रुकवाई गई किस चीज के लिए कि सबूत ना निकलने पाए, और कोर्ट से स्टे ले लिया गया कि खुदाई नहीं करवाई जाएगी। देखिए, भगवान राम इस स्थिति तक जानते कैसे पहुंचे? ज्यों-ज्यों साइंस डेवलप करती गई है त्यों-त्यों भगवान के सबूत भी सामने उठकर आते गए। मैं आपको उदाहरण बताता हूं। अब इन्होंने उस पर स्टे करवा लिया। अब उसके बाद 1989 में एक बार फिर यह विचार आया मुस्लिम्स में कि हमको इस पे क्लेम छोड़ देना चाहिए। फिर इन्हीं सब लोगों ने उनको भड़काया, कम्युनिस्टों ने, लेफ्टिस्टों ने, लिबरल्स। वैसे एक और आपको बात बताऊं, बहुत से ऐसे शब्द होते हैं जो आपको बहुत अच्छे ढंग से समझने चाहिए कि इनमें क्या-क्या चीजें खतरनाक होती हैं। जैसे एक शब्द होता है लेफ्ट लिबरल। एक कम्युनिस्ट कंट्री बताइए जो लिबरल हो, जहां विवेक की स्वतंत्रता हो।
मतलब जो लेफ्ट कभी लिबरल हो ही नहीं सकता। अगर कोई ये कहे कि I am a left liberal, it's like somebody is saying I am a devout atheist, मैं बहुत ईश्वर भक्त नास्तिक हूं। अगर कोई ऐसी बात कहे तो वैसी बात है कोई कहे कि लेफ्ट लिबरल। अब इन्होंने समझाया और मामले को उलझाया। अब सुनिए, ढांचा गिरने के बाद खुदाई नहीं हो, इस पे कोर्ट का स्टे था, मगर क्या बताएं टेक्नोलॉजी ने मार दिया। ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार की टेक्नोलॉजी आ गई 2000 आते आते। जब हमारी अटल जी की सरकार थी तो सरकार ने कहा कि भाई खुदाई पे, एक्सकेवेशन पे रोक है ना, ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार की मैपिंग करने पे तो रोक नहीं है। भाई ऑपरेशन की मनाही थी, अल्ट्रासाउंड की तो मनाही नहीं थी ना। तो साहब अल्ट्रासाउंड किया गया और निकल आया उसमें से ढांचा। अब जब हाई कोर्ट के सामने रखा, हाई कोर्ट ने परमिशन दे दी कि जब ढांचा दिख रहा है कुछ तो खुदाई करवाइए। अब खुदाई करे, उसमें दर्जनों खंभे निकल आए। आज सुनिए क्या हुआ, जो मस्जिद के खंभे थे, Lucknow bench of Allahabad high court का 30 सितंबर 2010 का जजमेंट अगर आप पढ़ेंगे उसमें से बहुत डिटेल में सारा है। वो ऊपर से तो मस्जिद के खंभे थे और नीचे जाने पे वो मंदिर के खंभे थे।